हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम ये चोट लग जाती है कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा दर्द करती है, जैसे अंदरूनी चोट हो जाती है कभी-कभी जो है मांस फट जाता है और वो अंदर की हो जाती है, पता नहीं चलती है। लेकिन बाद में जब हवाएं चलती हैं, जैसे वो पूरब वाली हवा जिसको पुरवैया बोलते हैं, तो जब चलती है तो बहुत ज़्यादा जो है दर्द होता है उस चोट में। तो उसके लिए हम उपाय लाए हैं। ये अंडे का पत्ता है, अंडे का पेड़ हमने आप लोगों को दिखाया। ये छोटे-छोटे से थे, बड़े-बड़े भी पेड़ हैं, लेकिन वो जहाँ पे हम तोड़ने गए वहाँ पे छोटे-छोटे से थे, तो वो सारे तोड़ हमने तोड़ लिए हैं छः सात। तो मैंने यहाँ पे छः सात आठ पत्ते ले लिए हैं। और ये पत्ते जो हैं इनको ऐसे ही कपड़े से पोंछ के, ज़्यादा गंदे हैं तो कपड़े से हल्का सा पोंछ के, और उसके बाद में इसमें दो चीज़ें लगानी है, तो आगे वीडियो में बताएंगे। और इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। जो है कोई भी चोट दर्द कर रही है, कुछ भी अगर दर्द हो रहा है तो उसमें बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगी। कैसी भी चोट लग गई हो, गिरने से या कहीं भी अंदरूनी जो चोट होती है उसमें बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। आ, ये, ये मम्मी करती थी तो वही आज हमें याद आ गया, तो वही हमारे तो हल्की सी चोट लग गई थी, तो हमने सोचा ये आज लाओ ये हम ट्राई करें, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला। कल हमने बांधा था और आज इस वीडियो को एडिट कर रहे हैं, और एक दो दिन और बांध लेंगे तो इससे आराम मिल जाएगा। हल्का हल्का सा तेल लगा देंगे इसमें, इस तरीके से हल्का सा हल्का सा लगाना है। ये सरसों का तेल है और सरसों का तेल ही बेस्ट होता है। तो इसको इस तरीके से लगा के और सारे पत्ते इसी पे रखते जाएंगे। जितने भी पत्ते हमने लिए हैं तो सारे पत्ते इसी पे इस तरीके से रख लेंगे। कुछ तो बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे हैं, लेकिन फिर इनको ऐसे करके इस तरीके से, और ऊपर वाला जो पत्ता है उस पर अच्छे से तेल लगाएंगे, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा और ले लेंगे तो अच्छे से चारों तरफ हो जाएगा, क्योंकि ये जो इसके पत्ते नीचे वाले फैले हैं तो उन पे भी हल्का हल्का सा हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने तेल लगा दिया है पत्तों पे, और इसी तरीके से जैसे, और हमने ये ले लिया है सेंधा नमक। हमारे पास ये सेंधा नमक हम खाने में भी डालते हैं सेंधा ही, तो यही वाला हमने ले लिया है।
और उसको हमने हल्का सा लगा दिया। हम तो पतंजलि का लाते हैं, साठ रुपये का मिलता है पैकेट, लेकिन सेंधा ही ले आते हैं। तो यहाँ पे हमने हल्का सा नमक लगा दिया। उसके बाद में इसको गैस को हमने पहले ही जला के तवा रख दिया था हल्की सी करके। इसके बाद में इसको अलट पलट के सेंक लेंगे। जैसे हमने इनको रखा है पत्तों को तह बना के, तो दोनों तरफ से ऐसे पलटेंगे और सेंक लेंगे हल्का हल्का सा, क्योंकि ये गुनगुने हो जाए, अच्छे से गुनगुने हो जाएं। जहाँ पे चोट लगी है तो वहाँ पे गुने गुने ही बांधने हैं। तो इसी तरीके से पत्ते जो हैं हल्के से नीचे से गर्म हो गए हैं, पसीज जाएं हल्के से। तो ये दूसरी तरफ से भी पलट दिए। उसके बाद में हमने गैस कर दी है बंद, क्योंकि इतने इतना बहुत है इनके लिए, नहीं तो इसका मॉइस्चर चला जाएगा तो ये ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा इससे। तो इस तरीके से सारे पत्ते अलट पलट के सेंक लिए हैं और इसी तरीके से पत्ते सेक के और उसके बाद में इनको बांधना है। उसके लिए हम एक पट्टी जो है पट्टी ढूंढ रहे हैं। तो पट-, पट्टी अगर सूती मिल जाती है तो ज़्यादा ही अच्छी है, लेकिन अगर नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं, कोई भी मिल जाए वो ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे इसमें कंकड़ चुभ गया था, जब नी-, नीचे एड़ी है तो इसमें कंकड़ चुभ गया था। एक बार चुभा तो दर्द हुआ, दोबारा चुभा तो कस के दर्द होने लगा, तो अब ठीक ही नहीं हो रहा था। इसलिए हमने सोचा कि आज पत्ते बांधेंगे। तो पत्तों से हमें आराम मिला एक दिन में, और फिर दोबारा बांधना पड़ेगा। दो तीन दिन चार दिन बांधेंगे तो उससे बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने पट्टी ले ली। हमें सूती पट्टी नहीं मिली तो हमने ये साड़ी का जो है कपड़ा फाड़ लिया, इसी को ले लिया। इस तरीके से ऐसे करके कस के बांध देंगे। रात में बांधना है और रात में बांध के छोड़ देना है, रात भर बंधे रहना है। सुबह जो है छोड़ देंगे, इससे बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। अगर कहीं भी चोट है तो ये ट्राई करके ज़रूर देखना, ऐसा करने से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। रात में ही करना है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।